हेलो एवरीवन, कैसे आप सब? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। मैं कैसा हूँ, आप कैसे हैं, ये पूछने की बात ही नहीं है। क्यों? क्योंकि आप तो मस्त होंगे और मैं भी अच्छा हूँ। और हम जो है आज बात कर रहे थे, क्या हम बात कर रहे थे कक्षा दसवीं का कौन सा चैप्टर भाई? हम बात कर रहे थे कक्षा दसवीं का, आज बात कर रहे थे चैप्टर नंबर चैप्टर नंबर पंद्रह, जिसमें से आप क्या पढ़ लिए थे? आप पूरा जानकारी ले लिए थे कि कैसे जीवों का विकास हुआ था और कैसे आप पहुंच गए थे आनुवंशिकी में। आनुवंशिकी क्या होता है ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है सर, वो भी आज डिस्कस करने वाले हैं और इसके बारे में भी बताते आया हूं मैं, कई बार बोल चुका हूं लेक्चर के दौरान कि क्या होती है आनुवंशिकी, उसी की चर्चा करने वाले हैं और हम पूरा पीवाईक्यू डील करने वाले हैं इस चैप्टर का, पूरा मस्त और मजे के साथ करने वाले हैं, है ना। तो चलो स्टार्ट करते हैं भाई, लेट नहीं करते। क्यों? क्योंकि हमें तो आनुवंशिकी जनकों से संतानों तक के सफर करना है भाई। चलो चलो भाई चैप्टर नंबर 15। तो आप बताया था, जैसा कि मैं डिस्कस किया था, हमारा कौन, मेंडल सर। कौन सा भाई? मेंडल सर ने, ग्रेगर जॉन मेंडल सर ने पूरा डिस्कशन किया था। पूरा आनुवंशिकी का जनक वही है, उन्हीं ने ही जन्मदाता है, वही जो है हर चीज बताया हुआ है और उसके बारे में चर्चा हम कर रखे हैं और करने वाले हैं। क्या हम आज करने वाले हैं भाई? हम डिस्कशन करने वाले हैं मेन रूप से किसके बारे में? मटर के रूप, मटर के बारे में। और मटर क्या है सर? यही तो है मेंडल सर का खोज। अब ये क्या है ये तो हम अब जानने वाले ही है। आज की इस लेक्चर में पूरा पता चल जाएगा सर ये मटर से ही कैसे लंबे पौधे, कैसे छोटे पौधे का क्या किए हैं, मटर से ही सर ने क्या किया है, पूरा रिसर्च किया था और तब जाके आनुवंशिकी को पूरा खोज किया था, है ना। तो चलो स्टार्ट करते हैं भाई, लेट नहीं करते। आज का क्या है भाई, एमसीक्यूज क्या है आपके, एमसीक्यूज तो डिस्कस कर लिए थे हमने, आज हम डिस्कस करना है कितने आपके क्वेश्चंस हैं और कितने आपके क्वेश्चन है, तीन नंबर तथा चार नंबर के जितने भी क्वेश्चन है इस पर डिस्कशन करेंगे। साथ ही साथ कुछ जानकारी लेंगे, किसके बारे में जानकारी लेंगे हम लोग, क्या भाई किसके बारे में लेंगे, हम लेंगे प्रभाविता के नियम, है ना, प्रभाविता का नियम, ठीक है। और साथ ही साथ ये जो है कैसे T T H sorry small T, small T भी बोल सकते हैं, कई लोग एच भी बोलते हैं इसको, स्मॉल टी है ना, छोटे पौधे, बड़े पौधे बोल सकते हैं इसे, बड़े पौधे, है ना। ये कैसे जो है आपस में मिलकर टी टी, ये इसको कैपिटल टी मतलब बड़ा होता है ना, कैसे T T T small T T और ये जो है ये टी टी के रूप में कैसे ये जो है आपका सीक्वेंस चलता है, कैसे ये पौधे का आकार डिसाइड होता है, कैसे प्रभाविता का नियम लागू होता है, इस पर हम चलने वाले भाई। तो लेट नहीं करते, चलो एमसीक्यू क्वेश्चन और पीवाईक्यू क्वेश्चन देखते हैं भाई। हमें पता चलता है सर पीवाईक्यू क्वेश्चन में, हाँ एमसीक्यू क्वेश्चन तो डील कर दिए थे, इससे भी रिलेटेड रहेगा मैं बता दूंगा एमसीक्यू क्वेश्चन कैसे पूछा जा सकता है उसको, है ना, इसी से। लेकिन मैं डिस्कस कर लिया था क्या क्या पूछा गया है उसको, लेकिन इसमें भी अगर आपको लगता है तो मैं बता दूंगा भाई, ठीक है। तो हम क्या बात कर रहे थे, हमें पता चला था सर कि ये जो आपके प्रभावी और अप्रभावी लक्षण है ये क्या है, इसके बारे में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो जब भी दो क्या होता है भाई, दो जो है प्रोडक्ट बनता है, जुड़ता है आपस में, तो क्या होता है सर, वो जो है बिल्कुल कुछ ना कुछ क्रिया होती है। तो वो जो संकरण की क्रिया है, है ना, तो संकरण की क्रिया के पश्चात जो आपको मिलता है, जो रिजल्ट दिखाई देता है, जो इफेक्ट मिलता है आपको दिखाई देता है, वो कहलाता है प्रभावी, और जो रिजल्ट नहीं दिखाई देता वो कहलाता है अप्रभावी, जो कि हम थोड़ी देर बाद डिस्कस करने वाले हैं। ये दो नंबर, सॉरी ये तीन नंबर के क्वेश्चन में पूछा जाता है भाई, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। 2022 में भी पूछा गया था ये, और 2018 में भी पूछा जाता है भाई, ठीक है। यहाँ तक की बात समझ में आई। अब बोलता है कि सर ये जीन क्या है, जीन हमारे अंदर में है सर जीन, वो जीन क्या है भाई, जीन जो है अनुवांशिकता की एक इकाई है। अब बोलोगे अनुवांशिकता क्या है, तो अनुवांशिकता एक क्वेश्चन है सर, अनुवांशिकता एक क्वेश्चन है सर, उसका आंसर हम बताते हैं कि ये जो है अनुवांशिकता में बोलता है कि हाँ, इसका आंसर मैं बताने वाला था कि अनुवांशिकता का एक जो क्या है, संतानों का जो गुणधर्म रहता है, है ना, वो जो है कड़ी दर कड़ी दर कड़ी दर चलता रहता है, तो यही क्या कहलाता है, आनुवंशिकी कहलाता है। ये क्वेश्चन क्या बोलता है, आनुवंशिकी क्या है, मतलब संतति के जो है, संतान का जो है गुणधर्म है, एक संतति पीढ़ी दर पीढ़ी से चलते रहता है, जो आनुवंशिक गुण होता है वो कहलाता है आपका आनुवंशिकी, ठीक है। मतलब पीढ़ी दर पीढ़ी चलने वाली जो गुण है, है ना, गुण मतलब क्वालिटीज है, वो आपके आनुवंशिकी कहलाते हैं। अगर इसका डेफिनेशन देखा जाए तो ये बोल सकता हूँ मैं कि जो आनुवंशिकी है वो एक क्या है, एक जीवन यापन के संदर्भ में बात करूं, एक इंसान के जीवन यापन में या फिर एक जीव के जीवन यापन के में, कि तो ये जो चलने वाली प्रोसेस है और कड़ी दर कड़ी जुड़े हुए रहती है ये प्रोसेस, और ये गुणधर्म को लेकर आगे बढ़ती है। ये एक ऐसा प्रक्रिया है जो जीवों में गुणधर्म का ट्रांसफर करता रहता है और पीढ़ी दर पीढ़ी चलता रहता है, वो कहलाता है आनुवंशिकी। अब ये किस रूप में होता है इस पर देखते हैं कि ये जो है एक इकाई है, जीन गुणसूत्र के भाग है जो कि रेखी क्रम में व्यवस्थित रहते हैं तथा आनुवंशिक लक्षणों के रूप में प्रकट होते हैं। उस आनुवंशिकता के अंतर्गत रहने वाली चीज है जीन, जो कि एक क्रम से दूसरे क्रम में बढ़ता रहता है, वो कहलाता है जीन। ठीक, बात समझ में आई बच्चों यहाँ तक। ये जो छोटा छोटा क्वेश्चन है, दो नंबर तीन नंबर के क्वेश्चन में इसको बनाकर पूछ पूछ दिया जाता है। चार नंबर के प्रश्न को भी दो नंबर दो नंबर करके भी दे देता है भाई, ये तो आपको पता ही होगा। मैं बताया भी हूँ, ब्लूप्रिंट के बारे में पूरा डिस्कशन कर लिया था और पूरा आपको बता दिया था कैसे क्वेश्चन आया जाता है, पूरे आपके science में ये मैं डिस्कशन कर रखा था भाई। ठीक है, यहाँ तक की बात क्लियर हुई। अब हम आगे बढ़ते हैं, हम देखते हैं क्या, हम देखते हैं सर कि और कैसे क्वेश्चन आया है इससे। तो अब देखते हैं कि एकदम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आने वाला है और आ भी गया है क्या, कि मेंडल सर के अनुवांशिकता के नियमों को उदाहरण से समझाइए, जो जो कि 2017, 19, 22 सब में पूछा गया है और आ भी सकता है, आ भी रहा है और आएगा ही, ये मान के चलिए भाई 110% है ना। अब मैं बता दूं इसके बारे में ज़्यादा एक्सप्लेनेशन नहीं दूंगा क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप करके भी रखे होंगे, अगर नहीं किए होंगे तो बिल्कुल हमारे लेक्चर देखिए, आप बिल्कुल हमारे ऐप में पूरा डिटेल्स में इसका वीडियो दिया हुआ है और आप उसमें देख सकते हैं भाई अच्छे से। लेकिन फिर भी हम थोड़ा बहुत इसका रिकैप देंगे, आपको थोड़ा बहुत कुछ समझाएंगे ताकि आपको समझ में आए और बिल्कुल आप लिख सके। अगर एक भी बूंद नहीं पढ़े होंगे आप इसके बारे में तो हम बताएंगे भाई। तो हम डिस्कस करते हैं, चलो भाई मेंडल सर के आनुवंशिकता के नियम के बारे में। तो मेंडल सर जो है आनुवंशिकता नियम दिया है वो तीन प्रकार से मैं बांट सकता हूं। मेंडल सर के जो है तीन भाई हैं आनुवंशिकता के, क्या? एक होता है प्रभाविता का नियम, दूसरा होता है पृथक्करण का नियम और तीसरा बात आता है भाई स्वतंत्र अपव्ययन का नियम। क्या? स्वतंत्र अपव्ययन का नियम। तीन जो है क्या है भाई, तीन जो है मेन नियम दिया है मेंडल सर ने। अब ये क्या होता है सर, प्रभाविता का नियम, पृथक्करण का नियम और स्वतंत्र अपव्ययन का नियम। तो मैं बोल दूं या फिर बता दूं, इस पर डिपेंड है ये, इस पर डिपेंड है ये, इंटरलिंक है, ये चलता रहता है। तो सबसे पहले बात करूंगा प्रभाविता का नियम। जो आपको शुरू में जो क्वेश्चन बताया प्रभावी और अप्रभावी, वो जो है यही नियम के अंतर्गत आता है। उस पर चलते हैं भाई, क्या है सर, चलते हैं भाई। मेंडल सर के आनुवंशिकता का नियम की निम्न प्रकार है। जब हमें पता चलता है सर कि जब विपरीत लक्षण वाले पौधे का क्रॉस कराया जाता है, विपरीत लक्षण वाले पौधे का क्रॉस किया जाता है तो कि पीढ़ी में केवल प्रभावी लक्षण ही देखने को मिलते हैं। देखो भाई क्या बोल रहा है, प्रभाविता का नियम बोल रहा है कि जो विपरीत लक्षण के पौधे, मतलब लंबे लंबे पौधे, छोटे छोटे पौधे, मतलब बौने पौधे, उसको अगर मैं क्रॉस कराऊं, उसका मैं रिएक्शन कराऊं या फिर उसको मैं मिलाऊं या फिर उसका संकरण कराऊं, है ना, कुछ भी बोल सकते हो, आपको जो मन करता है वो बोलिए, लेकिन लिख कर आइए, क्रॉस लिख के आइए, संकरण करके लिख के आइए। लेकिन समझने के लिए मैं बोल दे रहा हूँ, उन लोगों का रिएक्शन कराऊं मैं, उन लोग को मैं क्रिया कराऊं मैं अगर, तो मुझे पता चलता है सर कि जो डोमिनेंट है, जो ज़्यादा है, जो ज़्यादा प्रभावी है, उसका इफेक्ट पड़ेगा। आप बोलोगे सर ये डोमिनेंट प्रभावी ये क्या चीज़ है? भाई वही बात है, सिंपली सोचो, आपके क्लास में जो बच्चा सर से अच्छा बॉन्डिंग है, मैम से अच्छा बॉन्डिंग है, मतलब बॉन्डिंग मतलब क्या, जो बात करता है। देखो कैसे क्या होता है क्लास में, क्या होता है, आ, जैसे आप स्कूल गए हो, पूरा दसवीं का अच्छा निकल गया, कुछ ऐसे बच्चे निकले या फिर आप भी हो सकते हो वो बच्चा जो सर ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, सर आज आप इतना पढ़ा दिए, सर ये जो क्वेश्चन है उसको आप बाद में कराइए, ऐसा इंटरेक्ट करने वाले कुछ बच्चे होते हैं, है ना, जो कि बहुत अच्छा नेचर है, जो कि होना भी चाहिए बच्चों को। अब वो बच्चा जो है सर से ऐसे बात करता रहता है, कभी भी डाउट होता है पूछ लेता है। अब क्या हुआ, अब मैं मजेदार बात बताता हूं कि अब जो है, अब कोई बाहर से कोई गेस्ट आया, ठीक है, अब वो गेस्ट जो बोला कि मैं कक्षा दसवीं में आना चाहता हूं सर आपके, और कुछ ऐसे बच्चों के बना बारे में बताइए जिसको मैं लेके जाऊं कहीं, जैसे बोलूं अगर मैं उसको मैं लेके जाऊं, वो हमेशा मेरी बातों को सुने और मेरे बातों को अच्छे समझे और साथ में मेरा काम भी आए, ऐसा बोल दिया वो कोई गेस्ट। फिर अब आपके सर क्या करेंगे, वो वो बच्चा को पकड़ेगा जो हमेशा बात करता है उसको, या फिर वो बच्चा जो आपसे उनसे बात ही नहीं किया। बताओ तो आपको क्या समझ में आएगा? आपको क्या पता चला कि जो बच्चा उससे बिल्कुल बात करता था, जिससे बॉन्डिंग बना के रखता था सर से, या फिर जो इंटरेक्ट करता था, उसको वो गेस्ट के गेस्ट को बताएगा ताकि वो उससे मिले, उससे जुले। और गेस्ट जो क्या है भाई, गेस्ट साइंटिस्ट निकला, मतलब बल्ले बल्ले हो गए उस बच्चे का, क्योंकि वो साइंटिस्ट के कॉन्टेक्ट में चला गया। तो क्या समझ में आया, उस पूरे नब्बे लोग के क्लास में, उस पूरे सौ लोग के क्लास में वो दो से तीन बच्चे ही है जो अच्छे से सर से बॉन्डिंग रखता था, जो सर से अच्छा क्या था, प्रभावशीलता के साथ क्या रखता था भाई, संबंध रखता था। इस कारण से उसको साइंटिस्ट के साथ उठने बैठने का मौका मिला। और उन बच्चों को जो चुपचाप रहते थे, जो होमवर्क करते थे, चेक करा लेते थे, बात करते नहीं थे सर से, थोड़ा बहुत बॉन्डिंग नहीं करते थे, मतलब बात ही नहीं रखते थे, तो उनको क्या मिला भाई, उनको कुछ नहीं मिला, है ना। तो लेकिन गोल्डन अपॉर्चुनिटी मिल गया जो साइंटिस्ट के साथ बैठा है। तो मतलब ये बात हुआ, जो डोमिनेंट है, है ना, जिसका प्रभावी गुण है, वो बच्चे का गुण था, इस कारण से वो साइंटिस्ट के साथ बैठा है। तो उस कारण से वो दिखाया, तो वो दिखाया जो गुण था, तो वो क्या हुआ, प्रभावी हुआ भाई। तो वही बात कर रहा था मैं, जब विपरीत लक्षण वाले पौधे को क्रॉस कराया जाता है तो पीढ़ी से केवल प्रभावी लक्षण ही देखने को मिलता है। जो लक्षण दिखाई देता है वही प्रभावी लक्षण कहलाता है, और जो लक्षण होते हुए भी दिखाई नहीं देता वो कहलाता है अप्रभावी लक्षण। बात समझ में आई बच्चों? तो लंबे लंबे पौधे का मैं बना दूंगा टेबल। जैसे देखो, लंबे पौधे में बौने पौधे का, <clears throat> लंबे पौधे एवं बौने पौधे में क्रॉस कराया जाता है तो प्रथम पीढ़ी में केवल लंबे पौधे ही प्राप्त होते हैं। बात समझ में आई कि नहीं बच्चों? जो फर्स्ट जो है, फर्स्ट क्या जो पीढ़ी बनता है, है ना, वो जो है बन कैसे रहा है, वो बन रहा है कब, जब वो संकर कर रहा है लंबे पौधे और बौने पौधे। अब ये कैसे करता है सर, इस पर चर्चा करते हैं भाई। अब मैं बात करूं लंबे पौधे का सेक्शन बना दूं टी, कैपिटल टी से व्यक्त करूं, और बौने पौधे को बोलूं मैं क्या, स्मॉल टी से, है ना भाई, बौने पौधे, ठीक है, ये हुआ लंबे पौधे। बात समझ में आई यहां तक, यहां तक क्लियर हुआ बच्चों? ठीक है। अब ये जो है करा दो भाई, क्रॉस करा दो, संकरण करा दो, क्या पास आएगा, टी टी का बन जाएगा क्या भाई, टी टी बन गया सर, इस टी टी का बन गया सर टी और टी, फिर ये टी टी का क्या बन जाएगा, टी टी, फिर ये टी और टी का स्मॉल टी और टी। अब सर ये जो कैपिटल टी टी दिख रहा है ये बना दिया, शुद्ध रूप से बना दिया क्या भाई, शुद्ध लंबे पौधे बना दिया, शुद्ध लंबे पौधे बना दिया ये। अब ये दोनों क्या है भाई, विशुद्ध रूप से लंबे पौधे बनाएंगे। अब विशुद्ध रूप से, सॉरी अशुद्ध बोलो जी, विशुद्ध बोल रहा हूं, अशुद्ध रूप से लंबे पौधे, लंबे पौधे।
ये भी बना दिया क्या, अशुद्ध लंबे पौधे। क्यों सर, डोमिनेंट कौन दिख रहा है, ज्यादा कौन दिख रहा है, मुझे कैपिटल टी दिख गया मतलब लंबे पौधे दिख रहा है, मतलब वो बनाया क्या, पीढ़ी में, नया पीढ़ी में बन रहा है, वो क्या बन रहा है भाई, लंबे पौधे का ही क्या बन रहा है भाई, डोमिनेंट है तो लंबे पौधे ही बना रहा है प्रोडक्ट में, और बच गया वो बना कहलाया क्या भाई, वो बच गया वो कहलाया सर बौने पौधे, बौने पौधे। तो बात क्या तक समझ में आई बच्चों, बात हमें समझ में आई सर कैपिटल टी बना रहा है मतलब शुद्ध पौधे बना दिया, शुद्ध लंबे पौधे बना दिया। ये कौन, प्र-, प्रथम नंबर के जो क्या है आपका नियम जो है वो इसी पर आधारित है, और बनाता क्या है, डोमिनेंट जो रहता है वही जो प्रभावी रहता है वही बना देता है क्या, वही बना देता है आपका संकरण की क्रिया जो है वही कर देता है। यहाँ तक बात समझ में आए भाई, क्लियर हुआ? देखो समझ में आया ये वाला लाइन, जो लक्षण होते हुए भी दिखाई नहीं देता, जो लक्षण दिखाई देता है वो प्रभावी लक्षण, जो नहीं दिखाई देता वो अप्रभावी लक्षण। उदाहरण देखो, लंबे पौधे एवं बौने पौधे में क्रॉस कराया जाता है तो प्रथम पीढ़ी से में केवल लंबे पौधे ही प्राप्त होते हैं। यहाँ तक बात समझ में आई, ये क्लियर हुआ बच्चों। आगे बढ़े, अब हम देखते हैं सर ये जो द्वितीय नियम है वो कैसे आता है, इस पर चर्चा करेंगे। तो जो प्रथम नियम में है ना, जो सीक्वेंस कंप्लीट हुआ उसमें जो प्राप्त हुआ क्या, मुझे लंबे पौधे और लंबे पौधे, बौने पौधे है ना, शुद्ध रूप में जो प्राप्त हुआ और अशुद्ध रूप में प्राप्त हुआ, उसको लेकर मैं चलूंगा। जब मैं द्वितीय श्रेणी में आऊँ, द्वितीय नियम में दोनों जनकों में प्राप्त विभिन्न युग्मित कारक युग्मकों के बनने से पहले जनन कोशिकाओं से संलग्न रहते हैं, परंतु ये कारक स्वतंत्र रूप से युग्मजों से अलग हो जाते हैं। इस सिद्धांत को ही क्या कहते हैं भाई, इस सिद्धांत को ही युग्मकों के शुद्धता का सिद्धांत कहा जाता है, युग्मकों का शुद्धता का सिद्धांत कहा जाता है। यहाँ तक बात समझ में आई। मैं इस पर बिल्कुल चर्चा करने वाला हूँ भाई कि ये जो है पहले से कनेक्टेड है, ये कैसे कनेक्टेड है सर, इस पर चलते हैं। अब इसका एग्जाम्पल क्या होगा भाई, इसका एग्जाम्पल ये देख सकता हूं मैं कि जो प्रथम पीढ़ी से मुझे प्राप्त हुआ था, है ना, जो अशुद्ध रूप में प्राप्त क्या हुआ था, जो टेल, हम मतलब टेल बोले तो जो बड़ा वाला पौधा और लंबा छोटा वाला पौधा, लंबा और छोटा मिला हुआ था मिक्सर, वो अशुद्ध रूप में, उसको मैं लेके चलूंगा। दो, दो प्रकार मिला मुझे क्या, टी टी और टी टी, उसको लेके चलूंगा। उसका फिर मैं आगे क्या करूंगा भाई, उसका फिर से संकरण प्रोसेस कराऊं, फिर मुझे क्या पता चलता है सर, ये जो है कैपिटल टी और small T, capital T small T, फिर जाके क्या पता मिलता है, टी टी मिल जाता है, कैपिटल टी कैपिटल टी फिर से मुझे शुद्ध रूप में मिल जाता है, और एक टी टी मिलता है, एक टी टी मिलता है इधर, एक टी और टी स्मॉल स्मॉल में भी मुझे मिल जाता है। ये प्रोसेस फिर चलता रहता है और ये थ्री रेशियो थ्री के रूप में भी शायद चलता है, मुझे थोड़ा सा कंफर्म करना पड़ेगा, मैं अभी याद नहीं आ रहा है। तो ये जो प्रोसेस चलता रहता है भाई, आप बिल्कुल बुक से कंफर्म कर लीजिएगा, है ना, या फिर मैं और बाद में दे दूंगा इस पर बारे में और वीडियो बता दूंगा, है ना, लेकिन मैं पूरा ऐप में अच्छे से चर्चा किया हूँ इस पर। हाँ, तो ये जो प्रोसेस चलता रहता है, फिर जाके इससे जो प्रोसेस कंप्लीट होता है, इस कारण से इसको क्या बोलते हैं भाई, इसको इस सिद्धांत को युग्मकों की शुद्धता का सिद्धांत भी कहते हैं। ठीक है, यहाँ तक बात समझ में आई। अब ये प्रोसेस आगे बढ़ गया सर, लास्ट प्रोसेस क्या बच गया? लास्ट प्रोसेस बोलता है तृतीय नियम, स्वतंत्र अपव्यूहन का नियम। ये जो आता है वो क्या बोलता है सर? वो बोलता है जब दो जोड़ी विपरीत, अब इसमें लक्षण जो है अलग अलग फिर से ले लो, उसको फिर ले उसके बाद क्या बोलते हैं, उसको लेने वाले पौधे के बीच संकरण कराया जाता है तो उसे स्वतंत्र अपव्यूहन का नियम कहते हैं, जिसमें लक्षण क्या आता है भाई, nine ratio three ratio three ratio one के रूप में ये प्रोसेस चलता है। ठीक है बच्चों, यहाँ तक समझ में आया कि अनुपात में देखने के में मिलता है, यहाँ तक समझ में आया। तो इस प्रकार से ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपसे क्लियर हो गया बच्चों, और आप बिल्कुल इसको अच्छे से ध्यान से बिल्कुल करिएगा। और अगर समझ में नहीं आया तो बिल्कुल कमेंट बॉक्स में बताइए, या फिर आप बिल्कुल हमारे ऐप में आइए और ऐप में बिल्कुल क्या करें, विजिट करके बिल्कुल इस चीज़ को अच्छे से समझिए भाई। ठीक है, यहाँ तक की बात समझ में आई। अब हम नेक्स्ट लेक्चर में बस देखते हैं इसमें और कितना क्वेश्चन बच गया है जो कि इंपॉर्टेंट है, उस पर आपको चर्चा करने को मिलने मिलने वाला है। आप बिल्कुल ध्यान से देखिएगा बच्चों। तो हम मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। यहाँ तक की बात खत्म हो गए बच्चों। हमारा एग्जाम सीरीज मिशन 2023 जो आपके लिए लाया गया है वो चल रहा है, बिल्कुल आपको फ्री ऑफ कॉस्ट में आपको देखने को मिल रहा है यूट्यूब में। अगर आपको थोड़ा सा पैड, अगर थोड़ा सा आप एक्स्ट्रा चार्ज देकर देखना चाहे तो हमारे ऐप में ये पूरा मटेरियल आपको अवेलेबल है। आप अपने भाइयों अपने दोस्तों को भी बिल्कुल शेयर करिए। तो आज के लिए इतने करते हैं बच्चों, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। धन्यवाद।